Hello students, तो इस वीडियो में बात करेंगे CA Intermediate and CA Final May 23 का result कब तक declare हो सकता है? Continuous इसके regarding में CA students मुझसे पूछते रहते हैं कि CA Intermediate and CA Final का result May 23 का कब तक declare हो सकता? क्या इसके related कोई भी official update है कि result कब तक आने बाला है? सबसे पहले बात कर लेते हैं students, official update के बारे में कि ICI के guideline में CA Final result के बारे में क्या लिखा गया है? तो अब आपके screen पे सो कर रहा है कि CA Final May 23 का result जो कि official यहाँ पे लिखा हुआ है कि July के last week या नहीं तो August के first week में declare हो सकता है? अब बात कर लेते हैं CA intermediate के result के बारे में तो CA intermediate का result यहाँ भी यही लिखा हुआ है कि July के last week या नहीं तो August के first week में result declare हो सकता है? बट students इतना delay नहीं होगा, अगस्त में result declare नहीं होगा, आप लोगों को भी पता है, result पहले आ जाएगा CA intermediate and CA final का, अब मैं बात करता हूँ expected result date के बारे में कब तक आप लोगों का result declare हो सकता है? सबसे पहले जैसे कि आप लोगों को पता होना चाहिए कि जब CA final मे 23 का result आया था, तो 15 जुलाई 2023 को result आया था, same exam भी हुआ था, कि में में exam हुआ था, और 15 जुलाई के आसपास मे 22 का result declare हुआ था, इसी तरीके से बात करते हैं, CA intermediate मे 23 का, तो CA intermediate मे 23 का result आपको 21 जुलाई के आसपास result declare हुआ था, अभी कुछ YouTube चैनल पे आप लोग वीडियो देख रहे होगे, बोल रहा होगा कि आईसे है का council decision है कि 21 जुलाई को result हा सकता, यही 21 जुलाई के बारे में आप लोगों को बता रहा है, वैसे आप लोगों के जानकारी के लिए बता दे, आप लोगों के म एक साथ result declare हो सकता है, जब तक official news या इस पर कोई भी internal news नहीं आएगा, तो ज़्यादा कुछ कहां नहीं जा सकता है, बट मेरे हिसाब से आप लोगों का result एक साथ देखने को मिल सकता है, या नहीं तो 3-4 दिनों का gap होगा, और result declare हो जाएगा, अब बात कर लेते, expected result date के बार सकता है, CA intermediate and CA final का एक साथ, 2-3 दिन आगे पीछे हो सकता है, बाकि इसके related कोई भी internal news या कोई भी update आएगा, सबसे पहले charter studies आप लोगों को inform करेगा, relax रहो, YouTube पे फाल्तु वीडियो आप लोगों को देखने को मिलेगा, काउंसल decision है, यह है, कोई भी decision नहीं आए, ऐसा कोई अपडेट आएगा, तो charter studies पिसले 3 सालों से सबसे पहले update कर रहा है, तो YouTube पे update करेगा ही करेगा, relax रहो students, अभी कुछ time है, इसका सही utilize कर लो, अगर आप लोगों को share market में interest है, तो description में link मिल जाएगा, फिरी में demand account open कर सकते हो, तो link description में open करो, फिरी में demand account, और कुछ सीख सकत बाकि जिनको interest नहीं है, open करने का जबरत नहीं है, thank you students, मिलते हैं next video में, और channel को जरूर subscribe करें, ताकि CA related एक भी important update और announcement मिसना हो पाए students, thank you, और हाँ students, एक और important बात, आप सारे students को result के लिए all the best, जो लोग result का wait कर रहे हैं, time बरवाद ना करें, अगर आप लोग IT OC कर रहे हो, तो वहाँ complete करो, नहीं कर रहे हो, तो please registration करके CA intermediate के students, IT या OC complete करें, आपके लिए बोल रहे हैं, या दूसरा एक और काम कर सकते हो, अगर कोई students, CA final का हो, या CA intermediate का हो, कोई एक group का exam दी हो, तो दूसरे group का exam के लिए आप लोग preparation कर सकते हो, number 23 का exam current course में हो रहा है, syllabus में कोई भी changes नहीं है, तो relax हो करके पढ़ाई करे, time बरबाद ना करे, जिन लोगों को कुछ extra करना, तो share market के बारे में कुछ सीख सकते हो, सबसे पहले तो फिरी में DMAT account open करना होगा न, तो description में link है, अगर आप लोग मेरे link से open करोगे, तो मुझे भी कुछ referral मिल जाएगा, otherwise आप लोग play store से download कर लिजेगा, thank you students, bye bye